लेसुन के भाव में आई गिरावट किसान भाईयों राम राम जय जवान जय किसान किसान भाईयों आतरीक हो चुका है 14 दिसंबर 2023 और दिन की बात करें आदिन हो चुका है बीरवार और आज पंजाब लोध्याना में जो लेसुन का भाव है लेसुन का भाव की बात करें तो काफी गिरावट देखनों की मिल रहा है पंजाब लोध्याना में और मैं अगर कच्चे लेसुन की बात करूँ तो कच्चा लेसुन भी माइकर में आ चुका है और उसके आने से भी काफी फरक पड़ रहा है और मगर चार पान दिन पहले की बात करूँ जो लेसुन दो सो असी तीन सो प्रती किलो के हिसाब से पंजाब लोध्याना में बिका था और वही लेसुन में आज की बात करूँ तो आज 220, 230, 220, 220 के भाव में आज होल सेल भाव आर्थ बिका हुआ है और फुटकर की बात करूँ तो फुटकर भाव 42 रुपे किलो के हिसाब से पंजाब लोध्याना में लेसुन का भाव मुना हुआ है तो कच्चे माल भी आ चुका है लेसुन का और कच्चे माल की जो आवत है थोड़ी बहुत पहुंच रही है इस बज़ा से कई-कई मंडियों में इसकी गिरावट देखने को काफी मिल रहा है और जो सुखा माल यंपी से आ रहा है अगर यंपी की बाद करूँ तो यंपी का लेसुन जो इस समय आ रहा है तो बहुत सारे बेपारी लेसुन को अपना नहीं बेच रहे हैं अगर नहीं बेचेंगे तो बाद पस्ताएंगे क्योंकि नया लेसन आ गया तो आपके लेसन में काफी गिरावट देखने के मिल सकती है दोस्तों मेरे भाईयों मेरे किसान भाईयों मैं बता दूँ यह जो वक्त होता है समय होता है हर वक्त सही नहीं होता है तो अभी आपके पास समय है अभी महौल बना हुआ है लेसुन का अभी है इसका बजार तो आप लेसुन का जो आपके पास स्टोक पड़ा है इसको आप बेचने की कोश्च करें और समय समय पे रेट को बेचें और समय समय पैसा उसको वसूल करें नहीं तो आपके लेसुन में फाइदा नहीं होगा नुकसान होगा क्योंकि नया लेसुन कभी भी आ सकता है और जैसे भी लेसुन ज़ादा आएगा तो पुराने का जो भाव है घड़ जाएगा तो मेरे प्यारे प्यारे किसान भाईयों मेरे प्यारे प्यारे दोस्त आप लेसुन को निकालें और मार्क ले आए उसको बेचें अभी भी रेसुन का बजार बना हुआ है अगर आप का डिर्ट सो दो सो भी बिग जाता है तो सोने पे सुहागा है लेकिन अगर आप इंदजा दूं किसान भाईयों आप अगर वीडियो में बने हैं तो बने रहे एसे और वीडियो का लार्ट से देखें तो आप पता चलेगा लेशु के बजार में कितनी गिरावाट आई है तो मिलते हैं अगले नेट वीडियो में तब तक लिए आपसे इजाइब